स्टूडेंट, हमने कल आपको AACR-2 के बारे में एंट्री के बारे में बताया था, ठीक है। तो आज हम आपको Main entry बनाना सिखाएंगे, किस तरीके से एक लाइब्रेरियन जो होता है Main entry बनाता है AACR-2 के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो जैसे हमने टाइटल दे रखा है कि हम कैसे टाइटल को देखते हैं, क्या साइज होता है, किस तरीके से हम उसको देखते हैं। तो जैसे हमारा ये हो गया है टाइटल। टाइटल क्या है हमारा, library classification evolution of dynamic theory, ये हो गया हमारा टाइटल, ठीक है। अब जो हमारा ये टाइटल है, उसके बाद अगर इसके राइटर कौन है, आर एस पारखी इसके राइटर्स हो गए। फिर उसके बाद एडिशन, एडिशन इसमें जैसे इसमें सेकेंड एडिशन है, ठीक है, इसमें फोर्थ भी एडिशन हो सकता है, फिफ्थ एडिशन, जो भी एडिशन होगा वो यहाँ पे लिखा होगा, ठीक है। कुछ टाइटलों में क्या होगा कि एडिटर भी दिए होंगे, जैसे जिसने एडिट किया है उनका भी नाम दिया जा सकता है। तो इसमें एडिटर का नाम नहीं दिया गया, सिर्फ एडिशन दिया गया है। तो कौन सा एडिशन है, सेकेंड एडिशन, ठीक है। उसके बाद कहाँ पब्लिश हुई, तो विकास पब्लिशिंग हाउस, ठीक। उसके बाद ये हमारा क्या है, न्यू दिल्ली, स्थान क्या है, न्यू दिल्ली। उसके बाद कब प्रकाशित हुई, तो 1968 में प्रकाशित हुई। क्या प्रकाशित हुई हमारा ये बुक, ठीक है। उसके बाद आ जाइए, हम, हम इसके बाद बताते हैं कि इसकी अदर इंफॉर्मेशन, अदर इंफॉर्मेशन में क्या आता है, जैसे कॉल नंबर हमारा आ जाएगा, तो कॉल नंबर क्या आ जाएगा हमारा two colon five one L two. अब इसमें देखो कॉल नंबर हमारे किन तीन चीज़ों से मिलकर बनता है, क्लास, बुक और कलेक्शन नंबर। क्लास और बुक और कलेक्शन नंबर। इसमें क्या है, इसमें जो क्ला-, क्लास नंबर दिया है, ठीक है, ये जो क्लास नंबर दिया है वो दिया है और एक कलेक्शन नंबर दिया है। बुक नंबर क्या है, बुक नंबर जैसे हमारा कलेक्शन कहाँ से होता है वो नहीं दिया है, इसमें सिर्फ क्या दिया है, क्लास नंबर दे रखा है और बुक नंबर एल टू। और जो बीच का यहाँ पे हमने छोड़ा है ये, ये दिखाने के लिए कि हाँ यहाँ जैसे आप पहचान सको, ठीक है, जैसे आप पहचान सको कि यहाँ पर क्या है, क्लास नंबर है, ठीक है, और ये बुक नंबर है। कलेक्शन नंबर ऑप्शनल होता है, अगर होता है तो हम डाल देते हैं, अगर नहीं होता तो नहीं डालते हैं, ठीक है। उसके बाद आ जाइए, ये हमारा साइज हो गया। साइज क्या है हमारा, 18 सेंटीमीटर। पेजेस कितने हमारे, बी टू टू वन, ठीक है। उसके बाद हमारा जो एक्सेशन नंबर होता है वो क्या है, 5351 हमारा क्या है, एक्सेशन नंबर है। अब आप लोग इसके बाद आ जाइए, इसमें जैसे किसी टाइटल में सीरीज दी होती है तो किसी में नहीं दी होती है, इसमें सीरीज दी गई है, ठीक है। तो जो दी गई है तो इसमें क्या है कि Sharda Ranganathan endowment for library science series edited by P N Kaula, ठीक है, और नंबर क्या है 6।
सीरीज जो है किसने दी है, इसमें दी गई है सीरीज, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अब आप लोग ऐसा करिए, ये जो हमने टाइटल बनाया है इसको आप लिख लीजिए, ठीक है। और फिर उसके बाद जब हम Main entry बनाएं तब आप टाइटल को देखते रहिए और मेन, Main entry सीखते रहिए, तो आपको ईजिली से एक ही बार में ये टाइटल समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो अब हम जो टाइटल है हम इसको बिगाड़ रहे हैं, इतना आप अच्छे से लिख लीजिए, उसके बाद जो Main entry हम स्टार्ट करते हैं उसको देखिएगा, ठीक है। अब ये हो गई हमारी Main entry, ठीक है। अब हम आपको अब, अब आप जो भी हमने टाइटल अभी लिखा था उस टाइटल को आप देखते रहिए और इस Main entry में हम जो भी फील करते रहें, ठीक है, आप उसको अच्छे से देखिए। जैसे हमने टाइटल दिया था कि आप टाइटल को देखिए, जिसमें हमने दिया था कि जो टाइटल है उसमें जो राइटर हैं, ठीक है, तो राइटर जो हैं, राइटर कौन थे, आर एस पारखी, ठीक है। राइटर कौन थे, आर एस पारखी। टाइटल मेरे पास है, हम टाइटल को देखकर ही बनाएंगे एंट्री। आप वो जो टाइटल हमने दिया है वो आप उस टाइटल को देखिए, और जो टाइटल हमारे पास है जो हमने बताया है यहाँ पर, वही हमारे पास टाइटल है, ठीक है। तो हम उसी के अकॉर्डिंग जो एंट्री होंगी हम बनाना कर, बनाना स्टार्ट कर रहे हैं। तो देखिए जैसे हमारा डॉक्टर हमारे इसमें आर एस पारखी हैं, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, जो पारखी हैं हम क्या करेंगे, पहले पारखी का नाम लिखेंगे और आर एस। कुछ कॉपी में जैसे मान लीजिए श्याम सुंदर दास, ठीक है, उनका नेम तो है लेकिन सरनेम नहीं है, तो उस टाइम हम क्या करते हैं, जो उनका नेम है सीधे लिख देते हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए किसी का नाम श्याम सुंदर, प्यारे लाल, गोरखनाथ, सरनेम नहीं है, तो हम क्या करेंगे, सीधा नाम ही लिख देंगे। लेकिन हाँ, जिनका नेम और सरनेम दोनों हो, जैसे मान लीजिए आर एस पारखी, ठीक है। तो इसमें क्या आर एस पारखी भी आ रहे हैं, इनके मतलब उनका नेम और सरनेम आ रहा है। तो पहले हम क्या लिखेंगे, पहले नेम लिखेंगे फिर उनका सरनेम लिखेंगे, ठीक है। तो दो कंडीशनें हो सकती हैं। दो कंडीशन में हम अगर हमारा आर एस पारखी जैसे नेम और सरनेम दोनों होता है तो हम पहले नेम डालेंगे फिर सरनेम डालेंगे कोमा लगा के। और अगर पूरा ही नाम होता है सरनेम नहीं होता है तो हम क्या करते हैं, सीधे नाम लिखते हैं, ठीक है। इतना अच्छे समझ में आ जाएगा आपको। अब देखिए जैसे इसमें लिखा राइटर कौन थे, आर एस पारखी। तो हम पहले क्या करेंगे, हम यहाँ से जो हमारी फर्स्ट इन सेकेंड इंडेंशन है, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट करेंगे। तो हम क्या करेंगे, जो हमारी इमेजिनरी लाइन है, ठीक है, यहाँ से, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से आर पारखी कोमा लगा के आर एस, ठीक है। देखो हाँ, और एक बात और, इसमें जो हम नंबर यूज करते हैं जिससे कि हमें साफ टाइटल दिखे, तो कौन कौन से नंबर यूज कर सकते हैं, जैसे इसमें हम एट नंबर, इसमें फोर और इसमें टू नंबर, ठीक है, जिससे हमें टाइटल भी अच्छे से दिख जाए। तो हम क्या करते हैं, जैसे इसमें क्या करेंगे, वन टू थ्री फोर, क्या करेंगे हम एट, ठीक है, इसमें हम एट से कर सकते हैं वर्ड, जैसे जो हमारे नंबर होते हैं एट नंबर यूज कर सकते हैं। इसमें हम कितने कर सकते हैं, फोर, जैसे हमने पारखी लिखा है, जो इमेजिनरी लाइन है हम इसमें कितने, टू वर्ड, ठीक है। अब आ जाइए, हमने क्या लिखा है, पारखी कोमा लगा के आर एस, ठीक है, इतना समझ में आ गया। इसी में अगर मान लीजिए इसमें घनश्याम होता, उनका नेम होता, सरनेम नहीं होता, तो हम क्या करते, सिर्फ घनश्याम लिख देते, ठीक है। अब आ जाइए हम यहाँ पर, अब कॉल नंबर हमने बताया था, जैसे हमारा कॉल नंबर था तो हम कॉल नंबर पेंसिल से ही डालते हैं। किससे डालते हैं, पेंसिल से। हमने जो अगली वीडियो बनाई थी उसमें सारी इन्फॉर्मेशन दी है कि हम किस किस सैम्पल का यूज कहाँ पर करेंगे, कौन सी इन्फॉर्मेशन कहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। तो आज मेन काम क्या है, एंट्री बनाना। तो जो कॉल नंबर होता है हम यहाँ पर लिखते हैं पेंसिल से, इतना याद रखना। कॉल नंबर जो होगा इसका पेंसिल से लिखा जाएगा एल, और जो इसका बुक नंबर होगा वो हम नीचे लिखेंगे। क्लास नंबर ऊपर लिख दिया हमने, और बुक नंबर कहाँ लिखा हमने, नीचे एल टू, ठीक है। अब आ जाइए, अब हम क्या करेंगे, टाइटल लिखना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। टाइटल कहाँ से लिखना स्टार्ट करेंगे, तो हम जो मेरा टाइटल होगा वो हम टाइटल सेक्शन में लिखना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से हम टाइटल न्यू लाइन से, तो हम क्या करेंगे, टाइटल लिखेंगे अपना। टाइटल क्या था हमारा, library classification evolution of dynamic theory. तो हम पहले अपना टाइटल लिखेंगे। टाइटल क्या है, library, library classification, library classification evolution, evolution, evolution of dynamic theory of. अब देखो, जब हम अपना फर्स्ट इंडियन से यहाँ से स्टार्ट करते हैं अपनी कोई न्यू लाइंस, जब भी हम अपना टाइटल लिखेंगे, एक्सेशन नंबर कुछ भी यहाँ से स्टार्ट करेंगे, जैसे टाइटल हो गया, note section, accession number, series, I S B N number, जो भी हम स्टार्ट करेंगे न्यू लाइन से स्टार्ट करेंगे। फिर उसके बाद जो हमारी सेकेंड होगी तो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अब हमने क्या लिखा, डायनेमिक थ्योरी, तो dynamic, dynamic theory, dynamic theory, ठीक है। अब आ जाइए, अब इसमें क्या करेंगे, अब यहाँ तक मेरा टाइटल कंप्लीट हो गया, टाइटल कंप्लीट हो गया। अब इसमें हो सकता है कि अगर हमारा सब टाइटल आता है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, सब टाइटल आएगा तो हम किसका यूज करेंगे, कोलन का, ठीक है, मतलब दो बिंदु। अब इसमें तो टाइटल सब टाइटल दिया नहीं है, तो हम क्या करेंगे, स्लेस लगा देंगे, यहाँ पर कोलन का यूज नहीं करेंगे, क्योंकि हमें राइटर का नाम लिखना है, तो राइटर के नाम के पहले हम क्या लगाएंगे, स्लेस, ठीक है। ये हमारा स्लेस लग गया। अब हम जो हमारे पारखी आर एस थी, हम इनका जैसे नाम था वैसे ही लिख देंगे, ठीक है। अब इनका नाम क्या था, आर एस पारखी, तो हम आर एस पारखी लिखेंगे, आर एस पारखी, ठीक है। हमने क्या लिखा, आर एस पारखी। उसके बाद आ जाइए, इसमें अगर मान लीजिए एक ऑथर है तो, तो इसमें आर एस पारखी हो गई। इसमें अगर दो ऑथर होते तो हम क्या लगाते, एंड करके दूसरे ऑथर का नाम लिखते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम क्या है, क्या लिखते हैं, आर एस पारखी। उसके बाद आ जाइए, जब इसका अब आ जाइए एडिशन, तो यहाँ तक इंफॉर्मेशन कंप्लीट हुई, टाइटल और राइटर का नेम। अब आ जाइए कहीं, जैसे मान लीजिए इसी में आ जाए कि हमारा पब्लिशर्स का नाम, एडिटर का नाम, तो हम क्या लगाएंगे, सेमी कोलन लगा के पब्लिशर्स का नाम लिख सकते हैं, एडिटर का नाम लिख सकते हैं, या ट्रांसलेटर अगर दिया है तो उनका नाम लिखेंगे। तो यहाँ पर कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन दी नहीं है, तो हम साधारण क्या लिखेंगे, आर एस पार्क ही लिख गया है। अब सेकेंड एडिशन रखा है तो उसमें सेकेंड एडिशन लिखेंगे, क्या लिखेंगे, सेकेंड एडिशन डॉट हाइपन लगा के। तो डॉट हाइपन लगाएंगे पहले हम, डॉट हाइपन लगा के सेकेंड एडिशन, यहाँ पर उसमें हमने लिखा पूरा एडिशन, लेकिन इसमें क्या शॉर्ट में लिख देंगे एडिशन, ठीक है। इसमें हम क्या लिख देंगे, शॉर्ट में एडिशन, ठीक है। उसके बाद हमने क्या बताया था कि प्लेस का नाम, प्लेस जैसे न्यू दिल्ली था तो हम न्यू दिल्ली किससे लिखेंगे, डॉट हाइपन लगा के, ठीक है, डॉट हाइपन लगा के, याद रखना अच्छे से, न्यू दिल्ली, ठीक है। यहाँ तक कंप्लीट हुआ। उसके बाद आ जाइए, अब आ जाएगा हमारा पब्लिशिंग, कहाँ से पब्लिश हुआ, तो पब्लिश हुआ उसके पहले हम क्या लगाएंगे, कोलन, ठीक है। जैसे हम जब हम अपना टाइटल लिखते हैं तब कोलन लगाते हैं, वैसे ही जब हमारा पब्लिश आएगा, कहाँ से पब्लिश हुआ, तो उसके पहले क्या लगाएंगे हम, कोलन, ठीक है। तो हम क्या लगाए हैं, कोलन, ठीक है। अब कोलन क्या था हमारा, विकास पब्लिशिंग हाउस, टाइटल में देखिएगा विकास पब्लिशिंग हाउस लिखा होगा, ठीक है। वो यहाँ पर इंफॉर्मेशन हम लिखेंगे, Vikas, Vikas publishing house, Vikas publishing house, ठीक है। हम क्या लिखेंगे, विकास पब्लिशिंग हाउस, ये हमारा क्या हो गया, प्लेस। उसके बाद हमने जो सन बताई थी, तो सन इसकी क्या थी, nineteen sixty sixty eight, nineteen sixty eight. तो हम क्या लगाएंगे, कोमा लगा के, यहाँ पर कोमा लगा के 1968 लिखेंगे, 1968। यहाँ पर हमारी जो टाइटल का जो था इंफॉर्मेशन वो सारी कंप्लीट हो गई, ठीक है। अब हम यहाँ से क्या स्टार्ट करेंगे, जो हमारा फिजिकल डिस्क्रिप्शन है, ठीक है, उसमें हम क्या लिखेंगे, page number, size number, series. इसमें पेज भी दिया है, साइज भी दी और सीरीज भी दी है, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, यहाँ से स्टार्ट करते हैं न्यू लाइन से। हमारा क्या था इसमें, we ठीक है। और हाँ, जो हम जैसे कि ये जो हमारे इमेजिनरी लाइन बनाई है ये हमको दिखती नहीं है, बस हम अपने माइंड में सेट करना पड़ता है कि हमारी ये इमेजिनरी लाइन है, इसमें टू वर्ड यूज करते हैं हम। लेकिन हाँ, इसमें हम ये नहीं कि हम इसमें बना दें कार्ड में, ऐसा नहीं करना है। फर्स्ट इंडेंशन, सेकंड इंडेंशन बनानी है और थर्ड इमेजिनरी लाइन होती है, बस इसको इमेजिन करना है, ठीक है। तो अब ऐसे किसी की क्वेरी आ जाए कि हाँ ये थर्ड लाइन क्यों है, तो ये इमेजिनरी लाइन है, हम अपने माइंड में सेट कर लेते हैं आपको दिखाने के लिए, क्योंकि आप पहला टाइटल बनाओगे इसलिए, ठीक है। तो हाँ, अब हम पेज नंबर लिखेंगे, तो पेज नंबर क्या लिखेंगे, जैसे इसमें वी दिया हुआ है तो कॉमा लगा के हम क्या करेंगे, टू टू, ठीक है, टू टू और पी। अब हम हटा दे रहे हैं ये इमेजिनरी लाइन जो है, आप अपने माइंड में या आप समझ में आ गया होगा तो फिट कर लीजिए अच्छे से, ठीक है। हाँ, अब देखो हम क्या करेंगे, अपना पेज नंबर लिखा हमने, ठीक है। अब पेज नंबर लगा के अब इसमें क्या होगा, साइज, तो साइज के पहले हम क्या लगाएंगे, सेमी कोलन। साइज के पहले क्या लगाएंगे, सेमी कोलन। सेमी कोलन के बाद इसका साइज क्या है, तो साइज इसका है 18 सेंटीमीटर, तो हम क्या लिख देंगे, 18 सेंटीमीटर, ठीक है। अब आ जाइए इसमें जो 18 सेंटीमीटर लिखने के पश्चात हम क्या करेंगे, इसमें सीरीज दी हुई है, तो हम सीरीज को लिखने के लिए पहले किसका उपयोग करेंगे, डॉट हाइपन का। तो हम किसका यूज करेंगे, डॉट हाइपन लगा के। और सीरीज जो है, एक क्वेश्चन आ सकता है कि हम, जैसे ये छोटा ब्रैकेट हो गया और ये हमारा बड़ा ब्रैकेट हो गया, ऐसे देखिए, ठीक है। क्वेश्चन आ जाए कि हम बड़ा ब्रैकेट कहाँ पे यूज करते हैं, तो बाहर से कोई सूचना अगर हम लिखते हैं तो हम किसका यूज करते हैं, बड़ा ब्रैकेट, ठीक है, जैसे ये वाला। अब हम सीरीज के लिए किस ब्रैकेट का यूज करेंगे, छोटा वाला है, ठीक है। तो इतना अच्छे समझ में आ गया हो आप लोगों को। अब देखिए जैसे हमारा ये क्या है, सीरीज क्या थी, शारदा रंगनाथन, तो आप वो सीरीज देखिए और हम लिख रहे हैं यहाँ पर शारदा रंगनाथन क्या था, शारदा, शारदा रंगनाथन, हम कुछ नहीं, शारदा रंगनाथन एंडोमेंट। अब देखो हमने क्या कहा था कि यहाँ से फर्स्ट स्टार्ट करेंगे, सेकंड पे हम दूसरी लाइन जो होगी हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अब आ जाइए Sharda Ranganathan endowment, endowment for library For library science, for library science series. अब देखो जब इसमें नंबर दिया हुआ है, हम नंबर का यूज कहाँ कहाँ पे करेंगे, सेमी कोलन लगा के हम क्या करेंगे, इसका नंबर लिख देंगे। नंबर क्या था हमारा, नंबर हमारा क्या था, नाइन सिक्स, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, नंबर लगा के सिक्स और क्या करेंगे, ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। अब हमारे यहाँ पर क्या कंप्लीट हो गया, फिजिकल डिस्क्रिप्शन, ठीक है। यहाँ पर हमारा क्या कंप्लीट हो गया, फिजिकल डिस्क्रिप्शन, ठीक है। अब आगे की इंफॉर्मेशन क्या है इसमें, आगे की इंफॉर्मेशन जैसे इसमें लिखा है, अब देखिए इसमें हम अपना जो सब्जेक्ट बनाते हैं किसके आधार पे बनाते हैं, कॉल नंबर के आधार से निकालते हैं। तो इसका सब्जेक्ट क्या है, लाइब्रेरी, ठीक है, लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन। तो हम क्या करेंगे, क्लासिफिकेशन डॉट लगा के Library science, तो इसका एक क्या हो गया, इसका सब्जेक्ट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे हम वन लिखेंगे, वन लिखकर हम क्या करेंगे, क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन Library science, ठीक है। ये हमारे क्या हो गया, इसको अगर आप कैपिटल में लिखना चाहते हो तो कैपिटल में भी लिख सकते हो जो हमारा सब्जेक्ट है, ठीक है। इसमें हमने अब इसमें स्मॉल में लिख रखा है। उसके बाद आ जाइए हमारा टाइटल। तो टाइटल का जो पहला अक्षर होता है हम किससे लिखते हैं, कैपिटल में, ठीक है। तो सेकंड में आ जाएगा हमारा टाइटल, टाइटल हो गया वन से हमारा, ये नंबर से पड़ेगा और ये रोमन से पड़ेगा। सब्जेक्ट हमेशा नंबर से पड़ेगा, ठीक है। और हमारे मान लीजिए टाइटल हो गया, सीरीज हो गया, या फिर मान लीजिए हमारे ट्रेसिंग हो गई, तो हम किससे करेंगे, रोमन अंकों से, ठीक है। तो टाइटल हो गया, फिर हम किसकी बनाएंगे, सीरीज की। नंबर टू पे क्या आ जाएगी हमारी सीरीज, ठीक है। ये हमारी क्या हो गई, सीरीज, ये हमारा हो गया होल, अब इसमें क्या इंफॉर्मेशन बची थी, हमें एक्सेशन नंबर लिखना था। तो एक्सेशन नंबर या तो आप इसमें चौथी लाइन कर लीजिए, नहीं तो आप क्या करें, इसको इसको मिला के जो बीच में पॉइंट आता है वहां पर एक्सेशन नंबर लिख सकते हैं, ठीक है। तो एक्सेशन नंबर इसका क्या था, फाइव थ्री फाइव वन, ठीक है, क्या था, फाइव थ्री फाइव वन। ये हो गई आपकी main entry, ठीक है। इतना अच्छे से समझ में आ गया हो आप लोगों को। अब हम आपको इसके बारे में, जैसे इसकी जो main entry हो गई, अब हम क्या करेंगे, इसमें दो एंट्रियां बनेंगी, तीन। एक तो हमारी सब्जेक्ट की बन जाएगी, एक टाइटल की बनेगी और एक सीरीज की बनेगी, यानी तीन एंट्री बनेगी, ठीक है। और हाँ, जो हमारी हमने क्या बताया था कि जो हम एंट्रियां बनाते हैं वो दो प्रकार से बनती है, main entry और Added entry. Main entry तो हमारी ये मुख्य रूप से हो गई, इसमें पूरी इंफॉर्मेशन बुक से रिलेटेड दी गई है, ठीक है। अब आ जाइए जो हम इसकी Added entry बनाते हैं, तो Added entry पांच प्रकार से बनती है। हमारी जो Added entry है वो कितने प्रकार से बनती है, पांच प्रकार से। कौन कौन सी, सबसे पहले आ जाएगी हमारी, ये आपने आप लोगों ने अच्छे से लिख रखा है, ठीक है। तो हमने पहले आपको क्या बताया था, जैसे ज्वाइंट ऑथर, ठीक है, ज्वाइंट ऑथर, ठीक है। फिर उसके बाद आ जाए तो इसमें कोलाबरेटर, सीरीज, टाइटल, ठीक है। तो इस तरीके से क्या करते हैं, हम एंट्रियां बनाते हैं। अब हम आपको बताएंगे जो एडिट एंट्रियां बनाते हैं, इसको आप अच्छे से लिख लीजिए, फिर प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। अब हम इसको मिटा रहे हैं। अब देखो हमने main entry आप लोगों को बता रखी है, ठीक है। अब हम किसकी बनाएंगे, Added entry, ठीक है। तो जो हम Added entry बनाएंगे, Added entry कितनी बताई थी हमने, तीन बताई थी। कौन कौन सी बताई थी, एक तो सब्जेक्ट की, टाइटल की और सीरीज की, ठीक है। तो इसमें तीन एंट्री दी हुई है, तो हम उसी आधार पे अब हम यहाँ पे छोटी छोटी बना देंगे, साइज आकार वही रहेगा। जो main entry का साइज आकार था, कितना था साइज आकार, बारह पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, अगर इंच में कहें तो फाइव इंटू तीन, ठीक है, या फाइव इंटू थ्री इंच, ठीक है। अब आ जाइए, जैसे जो हम Added entry बनाएंगे, हम Added entry छोटी सी आपको जैसे इतना हम बिगाड़ ही दें, हमारी आ जाएगी Added entry एक, इसका साइज आकार वो वही रहेगा जो Main entry का था। हम बस आपको इसकी Added entry बताना चाहते हैं। तो जैसे हम बना रहे हैं इसमें Added entry, ठीक है। अब हम किसकी एंट्री बनाएंगे, सब्जेक्ट की। तो हमने सब्जेक्ट क्या बताया था आपको, क्लासिफिकेशन, Library science, ठीक है। तो जो हमारा सब्जेक्ट है वो हम किससे लिखेंगे, कैपिटल में। कि, किसमें लिखेंगे, कैपिटल में, ठीक है। और यहाँ से स्टार्ट करेंगे न्यू लाइन से। और हाँ, जो हमारी इमेजिनरी लाइन होती है यहाँ से स्टार्ट करेंगे हम अपना क्या स्टार्ट करेंगे, क्लासिफिकेशन डैश लगा के Library science, ठीक है। तो हमारा सब्जेक्ट क्या था, classification, classification, classification Library science, ठीक है। इसमें क्या था, क्लासिफिकेशन Library science, ये क्या हो गया हमारा सब्जेक्ट। सब्जेक्ट जब हम लिखते हैं तो कैपिटल में ही लिखते हैं, ठीक है। उसके बाद हाँ एक बात और, जब अगर हमें यहाँ पर टाइटल मान लीजिए अगर हमारा नहीं आता तो हम यहाँ से स्टार्ट नहीं करते, एक अंक यहाँ से स्टार्ट करते, इमेजिनरी लाइन से छोड़कर, ये जो हमारी लाइन है इसको छोड़ के जो हमारी इमेजिनरी लाइन है इसको हटा के यहाँ पर एक, जैसे हमने यहाँ ऐसे मान लीजिए यहाँ पर आ जाए तो हम यहाँ पर यहाँ से स्टार्ट करेंगे, यहाँ से इतना स्टार्ट नहीं करेंगे। इतना समझ में आ जाना चाहिए आप लोगों को, ठीक है। अब आ जाइए, हमने क्या, जो हमारे जैसे जो कॉल नंबर होता है वो सेम रहता है हमारा। अगर एक्सेशन नंबर हम डालना चाहें तो वो ऑप्शनल हो सकता है, फिर भी हम डालते हैं आपके लिए। जैसे कॉल नंबर इसका क्या था, two point fifty one L two, ठीक है, two point fifty one L two. Accession number इसका क्या था, five three five three five one, accession number हो गया इसका, ठीक है। अब हम इसमें जो हमने नाम ऑथर का डाला था, जो राइटर थे इसके आर एस पारखी, तो हम क्या लिखेंगे, वैसे जैसे लिखा था Main entry में, तो हम क्या लिख देंगे इसमें, पारखी आर एस, ठीक है, क्या लिख देंगे, पारखी आर एस, कोमा लगा के पारखी आर एस हो गया हमारा, ठीक है। उसके बाद जो हमारे अब उसमें जैसे हमने कहा था कि जो हमारी जैसे main entry और Added entry होती एक ही प्रकार की, बस इसमें हम किसका यूज कर देते हैं, यूनिट कार्ड सिस्टम पद्धति का। यूनिट कार्ड, यूनिट कार्ड सिस्टम, इसमें हमने बताया था कि यूनिट कार्ड सिस्टम का मतलब क्या था इसमें कि जो हमारी main entry में जो भी इंफॉर्मेशन दे रखी है उसको हम क्या करेंगे, उसमें Added entry में नहीं लिखेंगे। इंफॉर्मेशन जो भी होगी आपकी वो हमारी main entry में हो जाएगी, ठीक है। हम इसमें क्या करेंगे, हम rest as in the main entry लिख देंगे कि आप अगर आपको देखना है तो इसकी हूबहू कॉपी कहाँ मिलेगी आपको, main entry में, ठीक है। ये हम यूज क्यों करते हैं, अपना समय बचाने के लिए Added entry जो बनाते हैं, आ, फील नहीं करते हैं जो main entry की जो भी इंफॉर्मेशन होती है, क्योंकि मैं जो main entry होती है उसमें इंफॉर्मेशन अपना लिख चुके होते हैं, ठीक है। तो कम टाइम को बचाने के लिए हम क्या करते हैं, main entry जो Added entry लिखते हैं और उसके बाद हम rest as in the main entry लिख देते हैं कि अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप main entry देख लीजिए, ठीक है। तो इसका यही महत्व होता है। तो हम क्या लिख देंगे, rest as in the, rest as in the main entry, whole भी रहेगा वही, ठीक है। इसी तरीके से अब हम किसकी बनाएंगे, टाइटल, ये तो हमारा सब्जेक्ट हो गया, ठीक है। अब हम किसकी बनाएंगे, टाइटल। तो हम क्या लिखेंगे, Added entry, Added entry subject की हो गई। अब हम क्या करेंगे, टाइटल, ठीक है। अब हम किसकी बनाएंगे, टाइटल की। तो टाइटल की वैसे सेम जैसे इसकी बनाई थी वैसे ही हम बनाएंगे, जो भी हमारी Added entry होगी, ठीक है। कॉल नंबर वैसे ही हम लिखेंगे 2.51 एल टू पारखी, जैसे नाम, जैसे पारखी नाम था इसमें जो हमने लिखा बस वही सेम इंफॉर्मेशन यहाँ पे लिखनी है, पारखी, पारखी आर एस, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हमने टाइटल बताया था तो हम यहाँ पर अपना टाइटल लिखेंगे। टाइटल हम इसमें क्या है अपने स्मॉल लेटर में भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, लाइब्रेरी टाइटल क्या था हमारा, library, library, library classification. Title देखिए आप लोग, library classification, library classification evolution, Evolution of dynamic theory of, अब देखो हमने क्या बताया था कि जैसे लाइब्रेरी हम तो यहाँ पर नहीं करेंगे, डायनामिक थ्योरी लिखेंगे, इतने हम डिस्टेंस दे देंगे, ठीक है, डायनामिक थ्योरी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जैसे हमने अपना डायनामिक थ्योरी कंप्लीट कर ली है, अब हमारे जो हमने इन्फॉर्मेशन बताया, जैसे हमने एक्सेशन नंबर है हम कहाँ पे इतना ही लिख देंगे 51, ठीक है। को-, जो हमारा होल हो गया, होल हमेशा हम बीच में रखते हैं। अब हम यहाँ पर भी क्या लिख देंगे, rest as in the main entry, rest as in the main entry, main entry, ठीक है, rest as in the main entry, ठीक है। इतना हमारा हो गया। ये हमारे क्या हो गई, हमने Added entry सब्जेक्ट की बना ली, टाइटल की बना ली। अब बची हमारी सीरीज की। इसको आप अच्छे से स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप लोग। अब यहाँ पर हम किसकी लिखेंगे, सीरीज की। वही, वही तरीका है पूरा, वही रूल्स है, ठीक है, इतना याद रखो, वही रूल्स है, वही साइज, वही पूरा फंडामेंटल वही है। बस हम क्या करते हैं, समय को बचाने के लिए इसमें इंफॉर्मेशन जो दी होती है उसकी जगह पे rest as in the main entry लिख देते हैं, जिससे क्या हो जाता है कि हमारे समय की बचत हो जाती है, ठीक है। वही प्रोसेस है इसका, वही बनाएंगे पूरा। लीडिंग लाइन हो गई हमारी, ठीक है। कॉल नंबर वही हम लिखेंगे 2.51, 2.51, L two, accession number 5351 हमारा हो गया। पारखी आर एस है तो वैसे ही नाम लिखेंगे, पारखी आर एस, पारखी आर एस, ठीक है, पारखी आर एस। अब हमें क्या लिखना है, इसमें हमें किसकी एंट्री बनानी है, तो एंट्री किसकी बनानी है हमें, सीरीज की, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, Added entry series, added entry series, ये हमारी क्या हो गई, Added entry सीरीज की, ठीक। अब हम सीरीज बनाएंगे, तो सीरीज हमें यहाँ से स्टार्ट करनी है। तो सीरीज क्या आती है हमारी, शारदा रंगनाथन, शारदा, शारदा, शारदा रंगनाथन एंडोमेंट, Sharda Ranganathan endowment for library science, for library science, ठीक है। अब इसमें हम क्या करेंगे, इसमें नंबर दिया था, कितना दिया था, नंबर सिक्स, तो सेमी कॉलन लगा के नंबर लिख देंगे। यहाँ पर हम कितना लिखेंगे, सिक्स, ठीक है। इतना हो गई हमारी, क्या हो गई हमारी सीरीज, ठीक है। ये हमारी क्या एंट्री हो गई, सीरीज की। और यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, rest as in the main entry, rest as in the main. अब ये हमारी जो एंट्री है, ठीक है, main entry. आज हमने आपको क्या क्या समझाया कि हमने पहले आपको टाइटल बताया कि टाइटल कैसे होता है जब हम अपना आ, नंबर बनाते हैं या हम अपना AACR-2 के अकॉर्डिंग कार्ड बनाते हैं, ठीक है। तो हमने आपको पहले कार्ड दिखाया, पेपर आते हैं तो पेपर में भी ऐसे ही कार्ड आते हैं, कार्ड दिखाया। फिर उसके बाद हमने क्या बताया आपको, main entry की main entry कैसे बनाई जाती है, किसको कहाँ पे लिखा जाता है, कहाँ पे नहीं लिखा जाता है, पूरी इन्फॉर्मेशन main entry में दी। फिर हमने क्या बताया, फिर हमने बताया कि जो main entry के पश्चात हम किसकी बनाते हैं, Added entry. तो जो Added entry बनाते हैं इसमें किस किस की हमने बनाई थी, तो इसमें पहले तो हमने सब्जेक्ट की बनाई, फिर टाइटल की बनाई, ठीक है, और उसके बाद किसकी बनाई हमने, सीरीज की। अब इसमें हम आपको मैंने एक बात और बता दें कि हम जैसे कि मान लीजिए अगर इसमें अगर हम मान लीजिए इसमें तो ऑथर थे, ठीक है, इसमें मोर देन अगर तीन से ज़्यादा ऑथर होते तो हम क्या करते, इसमें अगर तीन से ज़्यादा ऑथर होते तो हम किसकी बनाते हैं, टाइटल से एंट्री बनाते हैं, ठीक है। फिर अगर इसमें जैसे दो ऑथर होते तो हम किसकी बनाते हैं, फर्स्ट ऑथर की। थ्री ऑथर होते तो जो इसमें हम देख लेते कि हमें किसकी बनाने, तो जो सबसे पहले होता उसकी बनाते हैं एंट्री, ठीक है। और दो लोगों को क्या बनाते हैं, जो दो ऑथर थे उनकी Added entry बनाते हैं, Author Added entry. समझ में आया सभी लोगों को? आशा है कि आज जो हमने एंट्रियां बनवाई हैं AACR-2 की, वो आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होंगी। अगर अब आप लोग इसको अच्छे से समझ गए हो, ठीक है, तो अगर अब आप लोग कमेंट करोगे कि हमें इसके आगे की, जैसे मान लीजिए टाइटल की कैसे एंट्रियां बनती हैं, ठीक है, सब्जेक्ट की कैसे एंट्री बनती हैं, दो टाइटल हो या सब्जेक्ट हो दो या फिर ऑथर हो, ठीक है, वो एंट्रियां हम कैसे बनाते हैं, ठीक है, वो हम पूरी इन्फॉर्मेशन आपको देंगे। अगर आप लोग कमेंट करोगे कि आगे के वीडियो हमें चाहिए मैम, तो फिर हम आगे बनाने का प्रयास करेंगे, ठीक है। Thank you.